Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पैंटोप्राजोल इंजेक्शन के बारे में और सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में, कौन से अलग-अलग ब्रांड्स के अंदर ये इंजेक्शन अवेलेबल होता है वो भी जानेंगे और करेंगे उसके डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे किस तरह से ये इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है अलग-अलग कंडीशंस के अंदर। The expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android यूजर है तो Android ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, iPhone यूजर ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए पैंटोप्राजोल इंजेक्शन के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट। तो ये इंजेक्शन को इंट्रावेनसली जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। तो उसके कंटेनर के ऊपर भी आप देखेंगे कि स्टराइल पैंटोप्राजोल सोडियम इंजेक्शन की जो उसका सॉल्ट कंपोजिशन है कि पैंटोप्राजोल सोडियम ये इंजेक्शन का मेन सॉल्ट कंपोजिशन रहेगा, स्टराइल इंजेक्शन रहता है ये एंड 40 मिलीग्राम स्ट्रेंथ के अंदर ये अवेलेबल होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं for IV use only, IV मतलब कि इंट्रावेनसली वेन के अंदर दिया जाता है एंड लायोफिलाइज पाउडर रहता है ये। तो ये पाउडर के साथ ये वाटर फॉर इंजेक्शन भी दिया जाता है जिसको हम कहते हैं डब्ल्यू एफ आई, और उसको यूज़ करके जो है वो इंजेक्शन तैयार किया जाता है कि जब भी पेशेंट को डिलीवर करना होता है। तो पैंटोप्राजोल जो है वो फार्माकोलॉजी के अंदर हम समझे तो proton pump inhibitors क्लास का मेडिकेशन कहा जाता है। और इसकी जो मेन कोई एक्शन हम देखें तो क्या करता है, हमारे बॉडी के अंदर, हमारे स्टमक के अंदर प्रोड्यूस होने वाला जो एसिड होता है उसका प्रोडक्शन जो है वो डिक्रीज करता है। तो ये इंजेक्शन की ज़रूरत कब पड़ती है वो भी हम आगे मैं आपको समझाऊंगा कि इसका मेन कॉन्सेप्ट आप समझो कि क्या लिखा है कि medication that decrease the production of stomach acid, कि स्टमक एसिड का प्रोडक्शन जो है वो ये मेडिसिन जो है वो कम कर दी है। तो ऐसे मेडिकल कंडीशन के जिसके अंदर स्टमक एसिड जो है वो एक्सेसिव अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहा है, कि एसिड समझो कि ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है किसी के बॉडी के अंदर, तो उसको कम करने के लिए, वो एसिड प्रोडक्शन को कम करने के लिए ये मेडिसिन जो है वो दी जाएगी कि जिसको हम कहेंगे पैंटोप्राजोल इंजेक्शन। और अभी जैसे मैंने आपको समझाया ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट्स को इंट्रावेनसली वेन के अंदर दिया जाता है एंड प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड इंजेक्शन रहता है ये। तो यहाँ पे आप आर एक्स भी देख सकते हैं। आर एक्स इसलिए कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड है, प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही इसको जो है वो यूज़ किया जाता है। तो उसका आप सेल्फ मेडिकेशन नहीं कर सकते, घर पे आप ये इंजेक्शन को डायरेक्टली नहीं लगा सकते, एक्सपर्ट नर्स या फिर डॉक्टर के थ्रू ही आपको ये जो इंजेक्शन जो है वो लगाना होता है।
तो उसके फेमस हम ब्रांड्स वगैरह देखें तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं hepant-iv करके जो उसका BRAND है, तो ये भी 400 मिलीग्राम सॉरी 40 मिलीग्राम स्ट्रेंथ में ही है। लायोफिलाइज पाउडर रहता है, मतलब कि जो फ्रीज ड्राइंग टेक्नोलॉजी जो हम कहते हैं, फ्रीज ड्राइंग टेक्नोलॉजी से ये पाउडर जो है वो बनाया जाता है कि जो लायोफिलाइज पाउडर कहे जाते हैं। और सभी पाउडर्स के साथ आप एक कॉमन चीज़ नोटिस करोगे किसी भी BRAND के अंदर, तो ये डब्ल्यू एफ आई दिया जाता है, वाटर फॉर इंजेक्शन, कि ये वाटर को यूज़ किया जाता है, ये वायल के अंदर इंसर्ट किया जाता है ये वाटर को इंजेक्शन से, because ये जो है वो आपको दिया है पाउडर। तो ये पाउडर को इंजेक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए साथ में ये जो पाउडर वाटर फॉर इंजेक्शन दिया जाता है कि जो कम्प्लीटली स्टेराइल वाटर होता है। फिर उसका दूसरा BRAND देखो तो Pantop करके काफ़ी फेमस BRAND है ये, कि जो अरिस्टो फार्मा जो है वो उसको मैन्युफैक्चरिंग करता है। और यहाँ पे भी सेम है कि lyophilise powder and for intravenous injection only, intravenously दिया जाता है। सभी इंजेक्शंस के ऊपर आप ये आर एक्स देखेंगे कि जो प्रिस्क्रिप्शन बेस है, स्ट्रेंथ सेम रहेगी, 40 मिलीग्राम सिर्फ अलग अलग जो फार्मा कंपनीज उसको बनाती है उसके कारण उसके BRAND अलग अलग होते हैं। फिर ये depan-40 करके आप देख सकते हैं कि वो भी पैंटोप्राजोल का एक फेमस BRAND है। एंड एबोट का भी आप देख सकते हैं pandiff-iv करके जो प्रोडक्ट है, तो ये भी सिंगल यूज़ के लिए रहता है कि एक ही बार आपको ये वायल जो है वो यूज़ करना होता है कि साथ में ये डब्ल्यू एफ आई जो आपको दिया है वाटर फॉर इंजेक्शन, ये आप ये वायल के अंदर जो है वो ऐड करके इसका इंजेक्शन तैयार करते हैं और पेशेंट को इंट्रावेनसली जो है वो दिया जाता है। तो आप सभी के माइंड में क्वेश्चन एक होगा कि आप सभी को पता है कि पैंटोप्राजोल के टैबलेट्स वगैरह भी अवेलेबल है, तो इंजेक्शन क्यों दिया जाता है कि टैबलेट्स तो उसके ऑलरेडी अवेलेबल है, तो पैंटोप्राजोल का इंजेक्शन क्यों? तो वो मैं आपको समझाता हूँ कि pantoprazole injection is given to those patient who are unable to take tablet doses form due to, ऐसे पेशेंट्स को दिया जाता है कि वो टैबलेट जो है वो नहीं खा सकते, टैबलेट डोजेस फॉर्म लेने में उनको प्रॉब्लम होता है, जैसे कि डिफ़िकल्टी इन स्वेलोविंग, कि ये जो टैबलेट है उसको स्वेलो करने के करने में आपको काफ़ी दिक्कत होती है, परेशानी होती है, कि समझो कि थ्रॉट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो और उस वक्त समझो कि आप टैबलेट अच्छे से स्वेलो नहीं कर पाते, तो उस वक्त जो है वो ये इंजेक्शन बेटर रहता है कि जो जीआई ट्रैक रिलेटेड सूजन हो चुकी है, इसोफेगस में समझो कि आपकी सूजन आ चुकी है और उसके कारण आप आसानी से टैबलेट को स्वेलो नहीं कर पाते, तो ऐसे कंडीशन में ये इंजेक्शन का ऑप्शन बेस्ट रहता है। फिर सीवियर नोजिया एंड वॉमिटिंग है कि आपको काफ़ी उल्टी हो रही है, उबासी जैसा हो रहा है और जी मचल रहा है और उसके कारण वॉमिटिंग काफ़ी होते हैं। तो देखो अब समझो कि आप टैबलेट खाते तो ये जो टैबलेट समझो कि आपके स्टमक के अंदर गई है तो वो टैबलेट ये वॉमिटिंग के साथ जो है वो बॉडी में से बाहर आ जाएगी। तो भले आप पेशेंट को टैबलेट देंगे बट नोजिया वॉमिटिंग के कारण वो टैबलेट जो है वो उसकी बॉडी में से बाहर आ जाएगी। तो भले आप टैबलेट देते हैं पर उसके कोई एक्शन नहीं मिलेगी, तो बेटर उस वक्त जो है उसको इंट्रावेनसली आप जो है वो इंजेक्शन देंगे तो ये प्रॉब्लम जो है वो आप सॉल्व कर दोगे। तीसरा, टैबलेट के कारण समझो कि गैस्ट्रिक इरिटेशन हो रहा है कि पेशेंट को स्टमक के अंदर ये टैबलेट जाने से इरिटेशन हो रहा है, तो बेटर है कि आप उसको इंजेक्शन से ट्रीट करें। चौथा ऑप्शन ये है कि पेशेंट जो है वो अनकॉन्शियस है, कि कम्प्लीटली जो पेशेंट है वो कॉन्शियस नहीं है, तो ऐसा पेशेंट टैबलेट नहीं खा सकता, तो उस वक्त आपको इंट्रावेनसली उसको जो है वो इंजेक्शन ही देना पड़ेगा और specially given with IV drip, कि अनकॉन्शियस पेशेंट जो होते हैं तो उनको आईवी ड्रिप जो है वो लगाई जाती है, तो उस वक्त ये पैंटोप्राजोल का इंजेक्शन भी यूज़ करते कि जिससे हाइपर acidity का प्रॉब्लम ना हो, ज़्यादा स्टमक एसिड प्रोड्यूस ना हो, कि जो दूसरे मेडिकेशन से उनकी कई बार SIDE EFFECT होती है कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में एसिड प्रोड्यूस होता है, तो उस वक्त खासकर जो आईवी ड्रिप्स होते हैं उनके अंदर ये पैंटोप्राजोल का इंजेक्शन जो है वो डाला जाता है। तो ऐसे अलग अलग कंडीशंस के अंदर PANTOPRAZOLE INJECTION जो है वो बेस्ट रहता है। अब जानते हैं कौन से ऐसे मेडिकल कंडीशन से उसको ट्रीट करने के लिए पैंटोप्राजोल हम यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले तो ये पेप्टिक अल्सर डिसीज़ का जो प्रॉब्लम है, पीयूडी जिसको कहते हैं, कि गैस्ट्रिक एसिड के एक्सेसिव प्रोडक्शन के कारण आपका ये स्टमक के जो लाइनिंग्स वगैरह होते हैं वहाँ पे अल्सर प्रोड्यूस होता है और जिसके कारण आगे जाके जो है वो वो एरिया डैमेज होता है कि जिसको हम कहते हैं पेप्टिक अल्सर डिसीज़। तो उसके इलाज में भी ये PANTOPRAZOLE INJECTION दिए जाते हैं कि जो पेशेंट्स टैबलेट नहीं खा सकते तो उनको रेगुलरली जो है वो इंजेक्शन लेने पड़ते हैं। फिर GERD, gastro oesophageal reflux disease के ट्रीटमेंट के अंदर भी ये इंजेक्शन जो है वो काफ़ी यूजफुल साबित होता है। फिर एक्सेसिव स्टमक एसिड प्रोडक्शन, कि आपके बॉडी के अंदर स्टमक एसिड काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है तो भी ये ज़रूरी है, because यहाँ पे देखो कि पेप्टिक अल्सर के अंदर क्या होता है, एक्सेसिव एसिड प्रोडक्शन ही था। सेम लाइक that GERD के अंदर भी एसिड प्रोडक्शन ज़्यादा है और वो एसिड ऊपर इसोफेगस के अंदर रिफ्लेक्स होता है। फिर ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम है, कि जिसके अंदर भी एसिड रिलेटेड ही प्रॉब्लम है। फिर एसिड रिफ्लक्स के प्रॉब्लम कि अभी तक जीईआरडी की तकलीफ तो नहीं हुई बट एसिड जो है वो रिफ्लक्स हो रहा है और वो आगे जाके जीईआरडी में कन्वर्ट हो सकता है। तो शुरुआत से ही समझो कि एसिड रिफ्लक्स हो रहा है तो उसको ट्रीट करने के लिए पैंटोप्राजोल इंजेक्शन दिए जाते हैं कि जो पेशेंट टैबलेट नहीं खा सकता। डिओडिनल अल्सर है आपको कि यहाँ पे देखो ये डायग्राम में दिखाया गया है कि डिओडिनल अल्सर दिखाया गया है, स्टमक अल्सर भी है कि जिसको हम कहते हैं पेप्टिक अल्सर्स की कंडीशंस। तो गैस्ट्रिक एसिड रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम है and to treat the condition of acidity के कई बार लोगों को acidity होती है बहुत ज़्यादा तो उस वक्त ये पैंटोप्राजोल मेडिसिन दिए जाती है और समझो कि टैबलेट नहीं ले सकता तो बेटर है उसको इंजेक्शन से ट्रीट करें। फिर हार्ट बर्न की condition, difficulty in swallowing, persistent cough जैसी कंडीशन है कि कॉफ ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है। फिर जो स्टमक का पोर्शन और इसोफेगस की जो डैमेज होते हैं एक्सेसिव स्टमक एसिड से, कि स्टमक एसिड आपकी बॉडी के अंदर ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है तो वो एसिड क्या करेगा, आगे जाके आपके जीआई ट्रैक को डैमेज करता है कि यहाँ पे जो ज़्यादा एसिड था वो ऊपर भी जाएगा तो क्या करेगा, ये इसोफेगस है आपकी कि जिसको हम फूड पाइप भी कहते हैं, तो फूड पाइप तो डैमेज करेगा ही बट साथों साथ जब नीचे आएगा तो ये डिओडिनल और उसके बाद ये इंटेस्टाइन के पोर्शन तक भी उसका इन्फेक्शन जो है वो जा सकता है कि ये एक बार ये पार्ट डैमेज होंगे एसिड से तो वो इन्फेक्शन फिर आपके पूरे जीआई ट्रैक के अंदर फैल सकता है। तो ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस ना हो इसलिए ये मेडिकेशन यूज़ होती है। फिर प्रिवेंट करता है अल्सर को, कि हमें पता है कि जितना एसिड ज़्यादा वो अंदर रहे जो जीआई ट्रैक का जो म्यूकोजा होता है कि जो काफ़ी सॉफ्ट होता है और सेंसिटिव होता है उसको डैमेज कर देगा ज़्यादा एसिड प्रोडक्शन है तो। And help to prevent the cancer of the oesophagus. Oesophagus के जो कैंसर्स होते हैं उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो दी जाती है। तो ये थे पैंटोप्राजोल इंजेक्शंस के बेसिक यूज़। अब जान लेते हैं उसके डोज के बारे में। तो नॉर्मली 40 एम जी ओरली दिया जाता है once a day. Duration of therapy हम देखें तो 4 से 8 वीक तक उसकी थेरापी चलती है। एडल्ट के अंदर हम देखें तो 40 एम जी ओडी, 40 एम जी ओडी मतलब कि दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिलीग्राम जितना ही डोज देना चाहिए 8 वीक तक। और समझो कि चिल्ड्रन से तो उनके लिए वो हाफ कर दोगे आप 20 milligram once a day and it is enough to take 40 milligram per day intravenously. Higher dose में कोज द SIDE EFFECT. तो इसीलिए देखो जो फार्मा कंपनी है वो भी 40 मिलीग्राम का ही ये सिंगल डोज वायल बनाते हैं। ये सिंगल डोज के लिए कि एक ही बार ये डोज जो है वो आपको यूज़ करना है एंड ये रहेगा ओडी। ओडी मतलब कि वंस अ डे, दिन में एक ही बार ये इंजेक्शन देना जो है वो सही रहेगा। एक्सेसिव DOSE देने से साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। मैकेनिज्म समझते हैं तो जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर क्लास का मेडिकेशन है, तो ये जो प्रोटॉन पंप होते हैं कि जो H प्लस को आपके पेरिएटल सेल्स में से ये जो गैस्ट्रिक ल्यूमेन होता है, मतलब कि आपका जो स्टमक का पोर्शन होता है वहाँ पे भेजते हैं। तो ये हो गए H प्लस और ये हो गए वहाँ पे प्रेजेंट Cl माइनस, तो दोनों मिलाकर HCl बना देते हैं कि जो हम कहते हैं स्टमक एसिड। तो समझो कि ये प्रोटॉन पंप होता है उसको ही हम समझो कि इनहिबिट कर दे तो आगे जाके क्या होगा, ये पेरिएटल सेल में से जो H प्लस जो जा रहा था वो बंद हो जाएगा, और H प्लस नहीं होगा तो बिना H प्लस के सिर्फ क्लोनिन ही रहेगा और एसिड प्रोडक्शन जो है वो क्या हो जाता है, रिडक्शन हो जाता है। तो इस तरह से पैंटोप्राजोल इंजेक्शन अपना काम करता है। साइड इफेक्ट समझे तो डायरिया हो सकता है कुछ लोगों को और कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है। तो ये एक SIDE EFFECT डेवलप होती है कि अगर हायर DOSE में यूज़ किया जाए, नॉर्मल DOSE में डायरिया कॉन्स्टिपेशन के प्रॉब्लम बहुत कम होते हैं। स्टमक पेन हो सकता है, फ्लैटुलेंस हो सकते हैं, आपको हेडेक जैसा हो सकता है कि पर्सन जो है वो हेडेक की कंडीशन फील कर सकता है। नोजिया एंड वॉमिटिंग हो सकती है कि नोजिया जी मचलता है और उसके बाद वॉमिटिंग हो जाती है। डिजीनेस जैसा कि ये वाले डायग्राम में आप जो देख रहे हैं कि डिजीनेस जैसा फील कर रहा है ये person. Feeling of being sick, कि आपको ऐसा फील होगा कि आप जो है वो बीमार हो रहे हैं। बोन फ्रैक्चर्स हो सकते हैं कि बोन जो है वो वीक करवा सकता है ये मेडिकेशन की अगर पैंटोप्राजोल को आप काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करते हैं तो, एंड किडनी को भी ये डैमेज कर सकता है मेडिकेशन। तो ये थे पैंटोप्राजोल इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट्स। आगे समझते हैं उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की किन लोगों को ये इंजेक्शन नहीं लगवाना चाहिए। तो पहला कि डायरिया हुआ है और डायरिया होने का रीज़न था क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ये लोग पैंटोप्राजोल इंजेक्शन को ना लगाए। फिर दूसरी कंडीशन की डेफिशिएंसी है आपके बॉडी के अंदर बी ट्वेल्व की, तो ऐसे लोग भी ये इंजेक्शन ना लगवाए। लो अमाउंट ऑफ मैग्नीशियम है ब्लड के अंदर। फिर if you have a problem of interstitial nephritis, कि जिसके अंदर किडनी के अंदर सूजन आ जाती है, कि जो किडनीज जो होती है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, तो वो लोग यूज़ ना करें, बिकॉज हमने उसके SIDE EFFECT देखी कि किडनी डैमेज करवा सकता है। तो ऑलरेडी किडनी डैमेज ही है, इन्फ्लेमेशन है, वहाँ पे इन्फेक्शन है, तो आप यूज़ ना करें। सब एक्यूट क्यूटेनियस ल्यूपस इरिथ्रेमेटस का जो प्रॉब्लम हम कहते हैं वो डिसीज़ आपको है तो भी ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। सिस्टेमिक ल्यूपस इरिथ्रेमेटोसस कि जिसको एस एल ई कहा जाता है शॉर्ट के अंदर, कि जो एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है कि आपकी बॉडी का ही इम्यून सिस्टम आपके ही बॉडी के हेल्दी सेल्स को अटैक करके उनको डैमेज करता है, कि ये आपके बॉडी के ये हेल्दी सेल्स है, अब ये हेल्दी सेल्स के ऊपर ही आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है कि आपके ही बॉडी के एंटीबॉडीज़ क्या करेंगे, उसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देंगे।
तो बॉडी के जो नॉर्मल हेल्दी सेल होते हैं वो डैमेज होता है बिकॉज इम्यून सिस्टम फेल हो जाती है कि वो एंटीजन और प्रॉपर बॉडी के जो सेल होते हैं उनको आइडेंटिफाई करने में वो फेल हो जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं ऑटो इम्यून डिसीज। तो आपके बॉडी के अंदर ऑटो इम्यून डिसीजेज है जैसे कि एस एल ई, तो भी यूज़ ना करें। और सातवां कि ऑलरेडी आपके बोन्स वीक है, कि आपको ऑस्टियोपोरोसिस है, condition of a weak bone और ब्रोकन बोन, कि आपके बोन ऑलरेडी ब्रोकन है, फ्रैक्चर जैसा हुआ है, तो उस वक्त पैंटोप्राजोल टैबलेट को भी यूज़ ना करें, ना ही इंजेक्शन को, बिकॉज वो आपके ब्रोकन बोन को फिर से रिपेयर होने का जो समय है वो लंबा करवा सकता है। लंबे समय तक बोन जो है वो रिपेयर नहीं होंगे और, और ज़्यादा कंडीशन ख़राब होगी। तो ऐसे सात ऐसे कंडीशन हम कहें तो ऐसे कंडीशन में ये इंजेक्शन आएगा कॉन्ट्रा इंडिकेशन की लिस्ट में। तो यहाँ पे हमने सीखा पैंटोप्राजोल के बारे में डिटेल में। अब ये पॉइंट भी समझना ज़रूरी है कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या करें, कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ करे या ना करे, तो आंसर है नो। पैंटोप्राजोल को आप अवॉइड करिए प्रेगनेंसी के दौरान, बिकॉज ये मेडिकेशन सेफ नहीं है प्रेगनेंसी के दौरान, ऐसे कोई एविडेंस नहीं मिले उसकी सेफ्टी के बारे में, तो not recommended during the pregnancy. तो कौन सा यूज़ करें, तो पैंटोप्राजोल इंजेक्शन के बदले आप ओमीप्राजोल जो है वो यूज़ कर सकते हैं। सेम पैंटोप्राजोल की तरह है ये ओमीप्राजोल भी 40 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ही होता है, लायोफिलाइज्ड पाउडर, और ये भी प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है और ये सेफ है प्रेगनेंसी के अंदर। तो ये आपके लिए अच्छी खबर है कि प्रेगनेंसी के अंदर ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं तो ओमीप्राजोल जो है वो आप ले सकते हैं कि जो सिमिलर है पैंटोप्राजोल के ही, वो सेफ है। फिर दूसरा मैं एक आपको एडवाइस दूं कि ओमीप्राजोल भी आप समझो कि ना लो तो भी सही है, बिकॉज सिंपल जो मिल्क ऑफ मैग्नेशिया जो आता है, एंटासिड सिरप आते हैं, उससे भी कई बार प्रेगनेंसी के अंदर होने वाले जो acidity रिलेटेड प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाता है, या फिर विदाउट टेकिंग ए मेडिकेशन, मतलब कि आप समझो कि मिल्क वगैरह लेते हैं कि जो एक नेचुरल रेमेडी बनता है acidity वगैरह के लिए, तो मिल्क से भी आप जो वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था detail informative VIDEO LECTURE on PANTOPRAZOLE। Thank you for watching. Video को ज़रूर से लाइक करिए, वैल्यूएबल आपके कमेंट्स करिए, सजेशंस दीजिए, शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. WhatsApp helpline number भी हमारा, व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन कर सकते हैं स्टडी रिलेटेड कंटेंट्स के लिए। मोबाइल ऐप के ऊपर आप एक्सेस कर सकोगे study material, test series and VIDEO LECTURE। So video lectures available है आपके लिए स्पेशली PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, तो डाउनलोड कर सकते हैं आप PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर पर से उसको डाउनलोड कर पाओगे। iPhone यूज़र ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकेंगे। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So good luck and all the best.